ये बालिकाएं बैठी हुई हैं और ये बालक बैठी हुए हैं तो इनके जीवन उप्योगी बातें मैं इनसे करना चाहूंगा बच्चों पहले सीधे हो करके बैठो जो कमर गर्दन सीधी करके बैठता है उसकी बुद्धी बढ़ती है जो कमर गर्दन सीधी करके बैठता है उसको आलस से नहीं आता जो कमर गर्दन सीधी करके बैठता है उसकी बुद्धी तीब्र होती है और उसकी कमर नहीं बुडती और उसकी नेत्रों की जोती बढ़ती है तो सीधे बैठना चाहिए आपके जीवन उप्योगी बाते में आपसे करूँगा आगे कौन-कौन बढ़ना चाती है बताओ हाथ खड़ा करो आगे कौन-कौन बढ़ना चाती है ये हमारे जो बालक हैं आप आगे बढ़ोगे बेटा नहीं बढ़ोगे हाथ खड़े करो फिर कौन कोन आगे बढ़ना चाते हैं सभी आगे बढ़ना चाते हैं नीचे करो तो मेरी बात ध्यान से सुनना यदि आपको आगे बढ़ना है यदि आपको सूरज और चांद की तरह से चमकना है तो आपको विद्वानों की बातों को बड़े ध्यान से सुनना पड़ेगा और जो ध्यान से सुनता है वो अच्छा विद्यार्थी होता है वो अच्छी छात्रा होती है मैं आपके जीवन में काम आने वाली बातें आपसे सांजा करूंगा देखो ये जो विद्यारती काल है ये बड़ा ही महत्व पून काल है इस विद्यारती काल में विद्यारती का एक ही लक्से होना चाहिए एक ही लक्से पर अगर उसकी नजर होगी जैसे अरजुन की चिडिया की आँख पर नजर थी बहुत सारे लोगों ने किसी ने उसके पंक देखे किसी ने उसके पैर देखे किसी ने पेड देखा किसी ने कुछ देखा पर आचारिय द्रोन ने जब पूछा अरजुन तुम्हे क्या दिखाई देता है तो अरजुन ने का गुरुदेव मुझे तो चिडिया की आँख दिखाई देती है तो कहा बस इसी आँख पर निशाना लगाना है तो ऐसे ही जब तुमारा लक्षिय एक होगा और वो लक्षिय क्या होगा विद्या प्राप्ति अपने नींद को छोड़ करके ऐसो अराम को छोड़ करके जो विद्यार्थि या जो छात्रा अपने मन में विद्या के प्रति अनुराग पैदा करेगी जो विद्या के प्रति सजक रहेगी जो अपने गुरुजनों की सेवा करेगी जो अध्यापिकाओं का सम्मान करेगी तो उसको विद्या आ जाती है और जो आलश से प्रमाद करता है जो अपने अध्यापकों का अपने माता पिता का सम्मान नहीं करता उनकी आज्या का पालन नहीं करता ध्यान से बाते नहीं सुनता वो पीछे रह जाता है वो पीछे रह जाती है जो बात को ध्यान से नहीं सुनते है तो ये जो विद्या है न ये सबसे बड़ा खजाना है जिसके पास में विद्या होती है उसके पास में सब कुछ होता है और विद्या को प्राप्त करके व्यक्ति इंसान बनता है महान बनता है उसकी पूजा होती है विद्वान की पूजा देश में भी होती है और राजा की पूजा केवल देश में होती है विदेश में नहीं होती है तो इसलिए राजा और विद्वान की तुलना नहीं की जा सकती जो विद्वान होता है वो विदेश में भी पूजा जाता है और अपने देश में भी पूजा होती है उसकी पढ़ना किस-किस को अच्छा लगता है, आथ करो, खड़ा करो और खेलना किस-किस को अच्छा लगता है खेलना भी सबको अच्छा लगता है नीचे कर लो हाथ खेलने के समय में खेलना चाहिए और पढ़ने के समय में पढ़ना चाहिए ऐसा ना हो जाए कि पढ़ने के समय पर आप खेलो और खेलने के समय पर आप पढ़ो तो खेलने के समय पर खेलना चाहिए और पढ़ने के समय पर व्यक्ति को पढ़ना चाहिए पर बहुत सारी छात्राइं ऐसी होंगी जिनका मन पढ़ने में नहीं लगता होगा दो छात्राएं थी एक स्कूल में पढ़ती थी आपकी तरह से ही तो एक का तो पढ़ने में मन लगता था और एक का पढ़ने में मन नहीं लगता था एक तो जो है ना अपनी अध्यापिका की बात बड़े ध्यान से सुनती थी और जो बात वो कहती थी उस काम को तभी पूरा कर लेती थी और एक कल के उपर बात को छोड़ देती थी बात को द्यान से नहीं सुनती थी तो जो बात को द्यान से सुनती थी और जो बात को द्यान से नहीं सुनती थी उसने एक बात कही क्या कही कि पठितव्यम तदपी मर्तव्यम ने पठितव्यम तदपी मर्तव्यम फिर दंत कटा कटेती किम करतव्यम जो पाठ को बड़े द्यान से नहीं सुनती थी वो कह रही है अपनी दूसरी छात्रा से कि जो पढ़ती है ना वो भी मर जाती है और जो नहीं पढ़ती वो भी मर जाती है फिर दाट कड़ सही कहा कि गलत गलत कहा न तो उसने भी उसकी बात में बात मिला करके कहा कि खादी तव्यम तदपी मरतव्यम ने खादी तव्यम तदपी मरतव्यम फिर ठूसा ठूसम कीम करतव्यम अच्छा जो खाती है वो भी मर जाती है और जो नहीं खाती अच्छा सही है की गलत है बताओ गलत है तो फिर क्यों खाते हो ध्यान से सुनो पढ़ने लिखने का संबंद मरने जीने से नहीं है खाने पीने का संबंध मरने जीने से नहीं है मात्मा विदुर माभारत के अंदर लिखते हैं ना विद्या विना सोख्यम नराणाम जायते दुरुवम विद्या के विना व्यक्ति कभी भी सुखी हो नहीं सकता विद्या तो कुरूपो का भी रूप है विद्या विद्या के विना कभी व्यक्ति सुखी हो नहीं सकता इसलिए मैंसी द्यानन जी ने आर्ये समाज का आठवानियम लिखा अविद्या का नास और विद्या की विद्धी करनी चाहिए विद्या के विहीन व्यक्ति पशु है और जो विद्या से संपन हो जाता है उसको विद्वान कहा जाता है उसका संवान होता है इसलिए बहुत सुन्दर बात मेरी ध्यान से सुनना आप हो कितनी भी मजबूरी है पढ़ना बहुत जरूरे अनपढ़ पसु कहाए पढ़ा लिखाई निसान सदा सम्मान जगत में भाए कितनी भी मजबूरे पढ़ना बहुत जरूरे अनपढ़ पसु कहाए पढ़ा लिखाई निसान सदा सम्मान जगत में भाए कितनी भी मजबूरे पढ़ना बहुत जरूरे अनपढ़ पसु कहाए बड़ा लिकाए निसान सदा समान जगत में पाए कितनी भी मज़बूरे पढ़ना बहुत जरूरे अनपड रहना अभी साप है इस दुनिया में आकर हो जाता है मान मनुस्य विद्या धल को पाकर हापा कर हापा कर इस लिए विद्या सर्विस्रेष्ट अनमोल रतन कहलाए पढ़ा लिखा इनिसान सदा समान जगत में पाए कितनी भी मज़बूरे पढ़ना बहुत जरूरे पान पड़का सूपाए खर्च करो तो बढ़ती है विद्या ये कभी न घटती जुरा सके ना चोर से ये नहीं किसी से बढ़ती नहीं बढ़ती नहीं बढ़ती विद्या में बैशकती है की काग हन्स हो जाए कितनी भी मज़बूरे पढ़ना बहुत जरूरे पान पड़का सूपाए पड़ा लिखाए निसान सदा समाल जगत में खाए कितनी ही मज़बूरे पढ़ना बहुत जरूरे जो नर्विद्या से बंचित वहभागे ही न होता है सपने में भी सुखी नहीं सदा परादीन रहता है रहता है रहता है जीवन पट पर रहे अन्देरा भटक भटक मर जाए बड़ा लिखाए निसान सदा समाल जगत में खाए कितनी भी मजबूरे पढ़ना बहुत जरूरे अनपढ़ पसु कहाए बड़ा लिखाए निसान सदा समाल जगत में खाए हो कितनी भी मजबूरे पढ़ना विद्या से हैं प्यार जिसे वह सब के मन को भाए धर्म अर्थ और काम बोक्स वह सबी पदा रत पाए हाँ पाए हाँ पाए विद्या से हैं प्यार जिसे वह सब के मन को भाए धर्म अर्थ और काम बोक्स वह सबी पदा रत पाए आपाए आपाए पाओ प्रेम से संत राम प्रेमीने भजन बनायो पढ़ा लिका इनसान सदा समान जगत में पाए कितनी भी मजबूरे पढ़ना बहुत जरूरे आगे बढ़ना बहुत जरूरे हो कितनी भी मजबूरी पर पढ़ना बहुत जरूरे